जितिया व्रत और Jivitputrika व्रत को लेके फिर से 2024 में कन्फ्यूजन है, 24 को व्रत रखना है या 25 को रखना है। तो आइए इस कन्फ्यूजन को दूर करते हैं और आपको बताते हैं सही टाइम कि 24 को रखना है या 25 को रखना है। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। जितिया व्रत और Jivitputrika व्रत को लेके हर साल कन्फ्यूजन रहता है और इस साल भी कन्फ्यूजन है, 24 को व्रत रखना है या 25 को रखना है। मिथिला पंचांग के अनुसार 24 तो बनारसी पंचांग के अनुसार 25 को Jivitputrika व्रत रखा जाएगा। इस वर्ष मिथिला पंचांग और बनारस पंचांग के अनुसार Jivitputrika व्रत अलग-अलग दिन मनाए जाएंगे। मिथिला में ये 24 सितंबर को और बनारस में 25 सितंबर को होगा। महिलाएं संतान की लंबी उम्र के लिए उपवास Jivitputrika का व्रत रखती हैं। मिथिला और बनारस पंचांग के अनुसार इस वर्ष Jivitputrika व्रत, जितिया व्रत अलग-अलग दिन पड़ रहा है। मिथिला पंचांग को मानने वाली महिलाएं संतान की लंबी उम्र के लिए जितिया व्रत 24 सितंबर को रखेंगी, जबकि बनारस पंचांग को मानने वाली 25 सितंबर को निर्जला निराहार उपवास करेंगी। मिथिला पंचांग में आश्विन कृष्ण पक्ष अष्टमी को ही जितिया व्रत रखा जाता है। इस वर्ष 24 सितंबर शाम छः बजकर छः मिनट तक सप्तमी तिथि है, इसके बाद अष्टमी शुरू हो रहा है, इसलिए श्रद्धालु व्रती 24 सितंबर को ही व्रत का उपवास करेंगी। इस दिन 24 सितंबर की सुबह में उठगन होगा। अष्टमी बुधवार 25 सितंबर शाम पाँच बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। ऐसे में व्रती 25 सितंबर शाम पाँच बजकर पंद्रह मिनट के बाद पारण कर व्रत तोड़ेंगी। व्रती महिलाएं 23 सितंबर को जितिया व्रत के लिए नहा खाए करके संकल्प लेंगी। पुत्रिका व्रत में महिलाएं खाजा, मिठाई, फल और दलिया भरती हैं। जितिया व्रत में वे चील सियारनी की कथा सुनती हैं। बनारस पंचांग के अनुसार 25 को जितिया व्रत। बनारस पंचांग के अनुसार जितिया व्रत 25 सितंबर को होगा। काशी पंचांग के अनुसार 25 सितंबर को बुधवार की शाम चार बजकर छप्पन मिनट तक अष्टमी है। सप्तमी तिथि मंगलवार चार बजकर पचपन मिनट के बाद समाप्त हो रहा है। इसके बाद अष्टमी तिथि शुरू होगा। बनारस पंचांग को मानने वाली व्रतियों के अनुसार उदया तिथि की अष्टमी को ये व्रत रखने की परंपरा है, इसलिए व्रती 25 सितंबर को व्रत का निर्जला निराहार उपवास करेंगी। उदया तिथि के अनुसार 26 सितंबर गुरुवार को व्रती महिलाएं पारण करेंगी।
कि सप्तमी मिला हुआ अष्टमी व्रत नहीं करना चाहिए कि कृतिसार निर्णय सिंधु ग्रंथ में ये निर्णय दिया हुआ है। इसके अनुसार जिस दिन उदया तिथि की अष्टमी हो उसी दिन जितिया व्रत करना शुभदायक होता है। मिथिला पंचांग के अनुसार इस बार जितिया व्रत 36 घंटे का है, तो वहीं बनारस पंचांग के अनुसार इस बार जितिया व्रत 24 घंटे का है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये जितिया व्रत वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.